आज हम बात करने वाले अपनी BMW के बारे में अपनी क्यों कह रहा हूँ कि आप भी मैसा connected है आप भी अपना feel करते हैं कि ये आपकी ही बाइक है इसके बारे में बात करने वाले है पहले comment आए था कि आप अलग अलग वीडियो में mention कर रहे है एक चोटी-चोटी चीजे आप एक complete वीडियो बनाई है जिसमें सब कुछ मैं सोचा कि complete वीडियो जाता है हूँ और वैसे भी lockdown हो तो काफी अच्छे वीडियो आई डियता जो मैं अब execute कर रहा हूँ hopefully you will like it so what's up वीडियो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले आउटसाइड की बात करते हैं सीट काफी जैल वाली शीट होती है वह वाली हो उपा से जो कवा जड़ा वाटर प्रूफ है बट स्किड नहीं होता है जैसे कि आप स्किड होगे आगे पीछे कम जाते हैं और कटी भी नहीं है मतलब दो सेक्शन ने बटी होई नहीं है सिंगल एक सीट है लंबी वाली एक्जोस्ट के वाले मतलब स्टोक एक्जोस्ट है मैंने चेंज नहीं करा है क्योंकि आप इंडिया में हो रही है दिक्कत चलान बहुत कट रहे हैं तो एक्जोस्ट चेंज कराना आइधिंक नोट वर्थी त साउंड आपको मिलता है नहीं जो आपको एक सूपर स्पोर्ट बाइक मिलता तो उसमें कोई वर्थ करता भी नहीं है एक सिंगल पैनी और इसके एक जोस्ट काफी एक्सपेंसिव आते हैं मिनिमम आप भी इन्वेस्ट करना है देख रहे हैं देखेंगे फिर आपको और जल काफी लैक काफी रेगलर हूं बाइकिंग में रेगलर जाता रहता हूं तो कवर अप करने के नजाद में जो पढ़ती नहीं है जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पैनेंस के लिए मांटिंग लगी हुए है यहां पर देखते हैं तो यह ओफ रोडिंग लग है जिससे पैसल करता है मैंने के एक एक्स्रा करचा किया बाद में बाइक लेने के बाद कि मैंने साइड स्टेन्ड शू लगवा दिया जिस्से कि सुप ना करarent डिग ना थो धिकत ना है यहां पर लगाए चोटा साए गाड इधर चो इंजन को प्रोटेक्शन देता हुआ हो त्य हाँ और यह एक प्रोटेक्शन यहां भी आती है वो मैंने भी तक लगवाया नहीं है तो कैसी लुक में लगती है अगर लुक अच्छी नहीं लगती है तो आधी चीजे वैसे ही आपको ऐसे लगता है इसको निकाल दे लेने के बाद तो नहीं करना है मैं अचनल से नहीं लगा रखा है जिसमें मैं नवीगीशन यूज करता हूं बह्त एक बैनिफिट है कि मैं नवीगिशन इसमें भी उझ्टा सकता हूं फोन से वह है वह भी बताने वाला हूं कैसे फ्रेंट में LED का डिजाइन आता है प्लस LED strip या daylight running strip होती है और मैं इसको start करता हूँ तो देखो ये strip आ गई है light on हो गई है light वैसे automatically है टरनल में जाते light automatically on हो जाती है और wind screen है वो भी adjustable है जैसे कि आप देख रहे हैं मैं इसको extension करके देखा था कि extension के बाद बाइक कैसी लगती है तो सब ने reject कर दिया मुझे भी इतनी comfortable नहीं लगी तो मैं इससे extend नहीं करने वाला हूं बिल्कुल भी साइड वे विंट की प्रोटेक्शन देखिए जो काफी हलफूल है इंडिकेटर एलेडी वाले हैं मैं की बाइक लेने के बाद बेर एलेडी नहीं आते हैं तो दुख होता है काफी ज्यादा दू एलेक्ट्रोनिक चीज़ आती है अज़स्ट करने के लिए काफी यूसफूल है क्लेश लाइस परफोर्मेंस मतलब मस्त एक दम से ना लोग रेड़ पर काफी हल्फूल होता है क्लेश दबा दबा के आप काफी परेशान हो जाते हैं और बिना क्लेश के काम चल जाए तो क्या वात है प्लस फ्रंट में देखेंगे या पर डैंपनर है जो कि काफी यूसफूल है लाइक इसे वोबल वगर नहीं करती है मैं स्विच्छोन कर देता हूं जैसे कि आप देखते हैं जीएस लेकर लिखके आ रहा है बट जीएस ए है मेरी बाइक जीएस मतलब होता है कि जीएस मतलब होता है ओन डोड ओफ रोड और ए मतलब एडवे कोई इस में एक्ट्र टेंग काता है काफी एक्ट्र फीचर आते हैं फुली लोडिद आते के देखये तो इंसमें दोसे दो मोडल आते है ब्से तांड प्रो वाला मोडल जिसमें सारे फीचर अब को वनेबल होते है बेकट्टू स्ण mais और अगे आप नेवीगेशन जैसे मे प्रवीडिया और टेलीफोन कनेक्ट होता है सहीना कनेक्ट करूंगा जो मेरे पास है इंटरगों या कोई भी इंटरगों सब कनेक्ट करके हैं अब यहां पर विएकल सेटिंग आती है लाइट्स एंड अंडूरो प्रो वाला जो मोड है आप यहां से कैसे अड़ेस्ट करते ह बाकि system settings है connection settings है यहां से मैं मोबाइल कनेक्ट कर सकता हूँ rider helmet कनेक्ट कर सकता हूँ तो पाहलो में मोबाइल किनेक्ट करता हूँ उसके लिए मुझे Bluetooth करना पड़ेगा ICC 6.5 इंच 6.5 इंच स्क्रीन है तो काफी अच्छी स्क्रीन से लिपको मॉबल डिबाइस को ड यहां यहां पर नीचे जाके अगर आप कनेक्ट करना चाहे तो बाकी कनेक्ट करना चाहे तो बाकी कनेक्ट कि से अप्षण को और इदर से मिल जाता है अभी बाकी מाई वहिकल की सैटिंग में जाके देखते हैं कि और क्या आपट्यूमेटर फ्यूल की रेंज यह hours break आप इसके according adjust कर सकते हैं trip है यह trip 2, trip 1 यह onboard computer की trip 1, 2 और surface interval जैसे उसमें दिखाया थे कि यहाँ भी दिखा दिया है अभी आपर चलते हैं main menu में अभी बाकी settings को explore करते हैं यहाँ पर road दिखा रखा है इसको मैं पहले charge करता हूँ और यहां से रोड को चेंज करके मैं पहले यह पिलियन वाली सेटिंग में आ गया है और यह सिंगल बंदे की सेटिंग में है और यह ज़र देख रहे हो दाइनेमिक रोड दाइनमिक आई सेटिंग करकते हैं सेटिंग को इसमें पावर डिलिवरी काफी अच्छी हो जाती है जल्दी कुक्ली रिस्पांस करता है मज़ा आता चलाने में बट सफेंजेंग मोडे अब अबने अगोडिय को अब इसके बाद आदा रेंद मोड में च्रेक्शन काफी जादा बढ़ जाता क्यूंकि रेंद में आपको ट्रेक्शन की जूद पढ़ दी आप ब्रेकिंग करते हैं यह विस्प्ली वर्क होता है ग यहां से ग्रूज कर सकता हूं, यहां से स्टार्ट नहीं गया, चलते तो मैं अभी दिखाऊंगो, दिखाँगो, यहां उद गाए, बागी क्रूस के लिए कर सकते हैं, यहां से पार्किंग लाइट ओन हो जाती है, चारो इंडियोटर साथ में बिलिंग करने लग जाते हैं, कि इसको निकालने के बाद भी बिलिंग करते रहेंगे, स्विच ओ फोने से भी कुछ डिफरेंस नहीं आता, फिर स्विच ओ करना पड़ेगा और फिर सको प्रेस करेंग तो वो बंद हो जाएंगे, देखा अब नहीं आरे हैं लाइट से, बेसिकली इस इस बाइक, काफी कोसली बड़े है, इसमें एक्सेसरीज भी काफी लगाने पड़ी है, मुझे, छोटी मोटी लगाई है फिलाल तो, मैं अब भी दिखाई नहीं है, दिखाऊंगा फ्यूच सकते हैं अभी तक लाइक से सब्सक्राइब नहीं कर लीजी आर इतनी अची बाई के लोंग टूस आने वाले, अभी बस लोगडाउन, टैन डेज कही रह गया है, उसके बाद यह उपन हो जाएगा, उसके बाद होने वाली फिर मजा मस्ती, लोंग राइट, शोट राइट, काफी राइट आने वाले, आपको मज़ा आने वाला भरपूर, तो अब सब्सक्राइब कर लिजा मिल तें लिए वीडियो में लिए लाइट रिवीटियम बाई